मैं बताऊंगे आज नारियल लड्डू बनाना और इसे बनाना बिल्कुल असान है इसे सब कोई बना सकता है नारियल लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ दो चम्मच घी लिया है गैस को बिल्कुल धीमा कर देना है अब हम इसमें डाले देंगे नारियल का बुरादा बुरादा मैंने एक कटोरी लिया है और इसको हम चला लेंगे अब हम नारियल के बुरादा को 2-3 मिनट तक भूनेंगे और गैस को हम धीमा कर देंगे यह देखिए बिल्कुल नारियल का कलर चेंज हो गया ये नाजल का बुरादा बिल्कुल भून चुका है अब इसमें हम डालेंगे दूद मैंने यहां दूद डेड़ कप डाला है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे चला लेंगे चलाते रहेंगे कंटिनियू हम इसको नहीं तो नीची से बरतल में पकड़ लेगा और ये 2-3 मिन हो गया हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और इसके बास से डालेंगे चीनी आप चीनी कम या ज्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे चलाएंगे चीनी बिल्कुल अच्छे तरह से बिल्कुल गल जाए जब गलेगा चीनी तो सारा ना इसको बनाना बिल्कुल आसान है, इसको हर कोई बना सकता है, बिल्कुल मिल चुका है, अच्छे से मिक्स हो चुका है, गल गया है चील, और हम इसको अलागतार चलाते रहेंगे, अब इसमें डाल देंगे, एक कप मिल्क पाउडर, मिल्क पाउडर डालने के बाद, इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, और मिलाते रहेंगे, मिल्क पाउडर डालने से जो नारियल का लड्डू है, माव वाला टेस्ट आ जाता है, तो इसका टेस्ट आपको पूरा मार्केट जैसा लगेगा, चीनी भी मिल्क पाउडर भी अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब हम गैस को बंद कर देंगे, ये रेटी हो चुका है बनके, इसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, ज्यादा नहीं ठंडा करना है, और इस तरह से हम लड़ू ले लेंगे, हाथ में अपनी हिसाब से लेंगे, इस तरह से लड़ू हम हलके हाथ से बना लेंगे, और दोनों हाथ के बीच में इस तरह से हम चिकना कर लेंगे, अब हम नारियल का बुरादा लगा देंगे, ये देखिए, ये आपका नारिक लड लडू बना लेंगे, छोटे वड़े आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जैसा आपको पसंद है, इसी तरह से, लडू हम बनाते जाएंगे, लडू हम दोनों हाथ से बना सकते हैं, लडू का से फंदोनों ब्रावर लेंगे, और हलके हाथ से बनाते रहेंगे, यह आपका लड बनके तयार हो गया देखिए कितना अच्छा बना है नारियल का लड्डू जितना देखने सुन्दर लग रहा है उतना सुन्दर खाने में भी लगता है अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक करना न भूले